तो दोस्तो अच के इस प्रडियो में हम आप सब भी को दंगल टीवी पर आने वाले सीरियल सिंदूर की कीबत की कास्ट के रियल नीम और एज के बारे में बताने वाले हैं जो की शायद ही आप सब भी जानते होंगे और जानने चाहते हैं तो हमारे वीडियो के साथ अंते तक वने रहेगा तो चल ये बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और सबसे पहले बात कर लेते हैं जो के सीडियो में यशोदा का करदार निभा रही है उनका रियल नीम असीता धवन है और इनका उसीते हुए हुआ तो अभी इनकी उमर 49 साल है और वही जो के सीरियल में प्रताप का करदार निभा रही है उनका रियल नेम अमित कोश्रिक है और इनका जन 1905 में हुआ था तो अभी इनकी उम्रे 46 साल है और वहीं जो के सीरियल में ब्रिज का करदार निभा रही है उनका रियल नेम सिराज मुस्ताफा है और इनका जन में 1998 में हुआ था तो अभी इनकी उम्र तेतालिस साल है और वहीं जो के सीरियल में कल्पना का करदार निभा रही है उनका रियल नीम जस्विंदर गार्टनर है और इनका जन में 16 नवंबर 1983 में हुआ था तो अभी इनकी उम्र 38 साल है और वहीं जो के सीडियल में शाक्षी का किरदार निभा रही है उनका रियल नेम नीशा नागपाल है और इनका जन में 6 मार्च 92 मी हुआ था तो अभी इनकी उम्र 39 साल है और वहीं जो के सीडियल में प्रिया का करदार निभा रही है उनका रियल नीम प्रेणा शर्मा है और इनका जन 1996 मी हुआ था तो अभी इनके उम्र 25 साल है और वही जो के सीडियल में अर्जुन का करदार निभा रही है उनका रियल नेम शहजाद शेख है और इनका जन में 17 मई 1992 में हुआ था तो अभी इनकी उम्र 29 साल है और वही जो के सीडियल में मिश्री का करदार निभा रही है और रियल नेम वैभवी हंकारे है और इनका जन्म 1997 में हुआ था तो अभी इनके मरे 24 साल है और वहीं जो के सीडियल में विद्या का करदार निभा रही हैं का रियल नीम राज श्री रानी है और इनका जन्म आठ दिसंबर 1987 में हुआ था तो अभी इनके मर चोटस साल है और वहीं जो के सीरियल में दादी का करदार निभा रही हैंना प्रतीक चोधरी है और इनका जन में atravoof में हुआ था तो अभी इनका पीर मर पच्छस साल है और वहीं जो के सीरियल में बल्लू का किरदार नीभा रही है उनका रियल नेम विज्जरेप परमार है और इनका जन में 1987 में हुआ था तो अभी इनके में 24 साल है तो अब आप सभी का क्या कहना है और आपको ये सीरियल कैसा लगता है हमें कमेंट बुक्स में जरुर बताईएगा साथ अगर आपको हमारे ये वडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यवाद